Please use earphones for best audio quality. अच्छी आवाज के लिए अपने ईयरफोन्स का इस्तेमाल करें। Once again welcome back ladies and gentleman, मैं हूं Gautam चौधरी और मैं आ चुका हूं आप लोगों के सामने अपनी पिछली कहानी का अगला भाग लेकर। तो अगर आप लोगों ने इस कहानी का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए आगे की कहानी को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोगों ने पिछले पार्ट के लास्ट में देखा था कि देव जानवी का हाथ पकड़ के उसको कमरे में ले जाता है और कमरे में ले जाकर अंदर से कमरे की चिटकनी लगा देता है। अब आगे की कहानी शुरू करते हैं। चिटकनी लगाने के बाद में जानवी डर जाती है और बोलती है, ये क्या कर रहे हैं आप देव बाबू, दरवाज़ा काहे लगा दिया? इस पर देव ने बोला कि इतने दिन के बाद जानवी तुम मुझे मिली हो तो थोड़ा सा प्यार करना तो बनता है ना। इतना कहकर उसने जानवी को अपनी बाहों में भर लिया। जानवी सहम गई और अपने आप को छुड़ाने के लिए झटपटाने लगी और बोली कि शादी से पहले कुछ नहीं देव बाबू, शादी भी हो जाएगी, कुछ गलत नहीं है। देव ने गलत निगाहों से जानवी की तरफ देखते हुए कहा, नहीं देव बाबू ये गलत है, हमका घर जाने दो। मगर देव ने उसकी एक ना सुनी क्योंकि उसके ऊपर तो सिर्फ जानवी को पाने का पागलपन सवार था। लेकिन जानवी भी पूरी कोशिश कर रही थी अपने आप को छुड़वाने की, मगर देव की पकड़ मजबूत थी। रोते हुए जानवी ने बोला कि देव मैं शोर मचा दूंगी। शोर मचाएगी हरामजादी, शोर मचाएगी। इतना कहकर देव ने एक जोरदार थप्पड़ जानवी के गालों पर जड़ दिया। जानवी की आंखों से आंसू बह निकले। वो धोखा खा चुकी थी। देव ने उसकी एक ना सुनी। कमरे में जानवी की चीखें गूंज रही थी, वासना का खेल खेला जा रहा था, वो झटपटा रही थी, लेकिन देव पर इसका कोई असर नहीं हुआ। जानवी अपनी इज्जत लुटवा चुकी थी। लुटी पिटी जानवी को देव गांव के बाहर छोड़कर चला गया। देव नशे में हॉस्टल पहुंचा, कपड़े बदलकर सोने की तैयारी कर रहा था। अब जानवी से उसका कोई मतलब नहीं था। जानवी को वो हर जगह से ब्लॉक कर चुका था। उस दिन वो चैन की नींद सोया, लेकिन जैसे ही अगली सुबह हुई दरवाजे पर घंटी बजी। दरवाजा खोला तो हॉस्टल का वार्डन था। उसने देव को एक लिफाफा दिया और बोला कि कोई लड़का आया था, खुद को आपका दोस्त बता रहा था, उसी ने मुझे ये लिफाफा आपको देने के लिए बोला। वार्डन के जाने के बाद जैसे ही देव ने वो लिफाफा खोला, उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई, माथे पर पसीना आ गया और हाथ पैर कांपने लगे। लिफाफे में उसकी और जानवी की रेप करते हुए फोटो थी। देव रेप करते हुए साफ दिख रहा था और फोटोज के साथ एक लेटर भी था जिसमें लिखा था, देव मेरे पास तुम्हारे और भी फोटोज हैं, सोच रहा हूं कि मैं इनको इंटरनेट पर डाल दूं और साथ साथ तुम्हारे घर भी भिजवा दूं, लेकिन मैं नहीं चाहता कि कोई शरीफ आदमी बदनाम हो, इसलिए बस आप पांच लाख रुपए का इंतजाम करके मसूरी के पास एक सुनसान बंगला है, वहां आ जाओ। तुम्हें वो बंगला ढूंढने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी और कोई चालाकी नहीं। कल शाम छह बजे पांच लाख रुपए और वो भी अकेले। बस इतना ही लिखा था। देव के अंदर से जैसे जान ही निकल गई हो। वो सोच रहा था कि कौन हो सकता है जो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है और उसने ये फोटोज कब खींची होगी। उसका दिमाग सुन पड़ गया था। उसने जैसे तैसे करके पांच लाख रुपए का इंतजाम किया। अगले दिन शाम को वो बंगले के बाहर खड़ा था, मगर वहां उसे कोई दिखाई नहीं दिया। तभी अंदर से आवाज आई, देव आ गए तुम?
चेहरे से ही क्रूर दिखने वाला वो इंसान होठों में सिगरेट दबाए उसे ही देख रहा था। उसने पूछा, पैसे लाए हो? कौन हो तुम? सवाल नहीं, पैसे दो और निकल जाओ। मगर निगेटिव? अभी तो ये पहली किश्त है, मिल जाएंगे निगेटिव। उसके होठों पर जहर भरी मुस्कान थी। देव समझ चुका था कि वो फंस चुका है। ठीक है, मैं जाता हूं, लेकिन तुमने ये फोटोज खींची कैसे? <laughs> मुझे पता था तुम ये बात जरूर पूछोगे। इतना कहकर उसने सीटी बजाई और अंदर से किसी के चलने की आवाज आई। देव ने सामने देखा तो उसको यह सब कुछ सपने जैसा लगा, लेकिन उसकी बदकिस्मती, क्योंकि ये सब कुछ हकीकत था। उसके सामने कोई और नहीं बल्कि जानवी खड़ी थी। जीन्स टॉप पहने, हाथों में वाइन का गिलास लिए और होठों में सिगरेट दबाए चलती हुई देव के पास आकर उसके मुंह पर धुआं छोड़ते हुए बोली, कैसे हो देव बाबू? तुम क्या सोचते हो, तुमने मुझे रेप किया है? नहीं नहीं, मैं खुद रेप हुई थी। कुछ समझ में आया देव बाबू? ये तो मेरा साथी है, हम तुम जैसे लड़कों को फांसते हैं और फिर जिंदगी भर उनसे माल ऐंठते हैं, समझे कुछ? देव लगातार उसकी तरफ देखे जा रहा था, उसकी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था। तभी जानवी ने बोला, तुम सोच रहे हो कि ये सब हमने कैसे किया? ये मेरा दोस्त है और ये ना क्लब में तुम जैसे लड़कों की कुंडलियां निकालता है और फिर मुझे आके बताता है और मैं कैसे भी करके उन्हें फंसा लेती हूँ, समझे? जब इसने तुम्हारे बारे में मुझे बताया कि तुम पहले से ही हरामी हो और इतने बिगड़े हुए इंसान हो, तो मैंने तुम्हें फंसाने के लिए फेसबुक पर रिक्वेस्ट भेज दी। और हुआ क्या, तुमने खुद ही प्लान बना लिया मुझे फंसाने का। लेकिन तुम ये नहीं जानते कि तुम उल्टा फंस रहे थे और गांव की सीधी सादी लड़की बनकर मैंने इसलिए बात की ताकि तुम मुझे आसानी से फंसा सको। और देखो मैं कितनी जल्दी फंस गई, समझे ना? और हाँ, जब तुम मुझे फार्म हाउस पर लेके जा रहे थे ना, तब से ये मेरा साथी हमारा पीछा कर रहा था और मैंने चीखने चिल्लाने की एक्टिंग इसलिए की ताकि तुम्हें लगे कि तुम मेरे साथ में ज़बरदस्ती कर रहे हो और फोटोज़ और अच्छी आए। अब आगे का तो तुम्हें पता ही है, अब चुपचाप पैसे दो और अगली किश्त के इंतजाम में लग जाओ, चलो। तभी देव ने बोला कि मगर मैं इतने सारे पैसे लाऊंगा कहाँ से? ओए, मुझे सब पता है, तेरा बाप बहुत अमीर है, समझा ना? चल वहीं से लेके आना, निकल अब यहाँ से। पैसे देकर देव लूटा पिटा सा वापस हॉस्टल की तरफ चल दिया। वो सोच रहा था कि जानवी को उसने लूटा है, मगर नहीं, ठगा तो उसे गया था। दाव उल्टे पड़े थे और ऐसे उल्टे पड़े थे जो शायद ही अब कभी सीधे हो। तो ये थी पूरी कहानी। उम्मीद करता हूं कि ये कहानी आप लोगों को जरूर पसंद आई होगी और अगर पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ अगर आप लोगों के पास में भी कोई कहानी है तो मुझे कमेंट करके या फिर इंस्टाग्राम या फेसबुक पे मैसेज करके जरूर बताइएगा। दोनों चीज़ों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और भाई लोग, अगर आप आगे की वीडियोस भी चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर दबा लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। शेयर भी कर देना इस वीडियो को और लाइक तो बनता है बॉस। तो मिलते हैं जल्द एक छोटे से ब्रेक के बाद और अगली कहानी के साथ। Till then take care guys, keep dreaming and keep smiling. सपने देखते रहने का।